अस्सलाम वालेकुम। झींगा मसाला की रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होता है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनता है। तो सबसे पहले कढ़ाई को गर्म करने के बाद उसमें डाली हूँ तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल को अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच राई और राई को हल्का सा कड़कने देंगे। कड़ी पत्ता डाल दूँगी इसमें थोड़ा सा, तो सात से आठ ले ली हूँ। तीन मीडियम साइज़ का प्याज लेकर उसे बारीक काट ली थी और इसे डाल दूँगी और लगातार चलाते हुए भून लूँगी। प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक भून लेना है और इसी के साथ डाल दी हूँ दो बारीक कटा हुआ हरा मिर्च और एक बड़ा चम्मच डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लूँगी और दो मिनट तक और मीडियम आंच पे इसे भून लूँगी। प्याज के साथ हमारा अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन चुका है। तो इसमें डाल दी हूँ मैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर और साथ में डाल दूँगी एक छोटा चम्मच नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। नमक डालने से टमाटर जल्दी से गल जाएगा, तो इसे ढककर गला लूँगी दो मिनट तक मीडियम आंच पे। और ये देखिए हल्का सा सॉफ्ट हो गया है हमारा टमाटर भी। तो अब मैं डालूँगी इसमें पाउडर मसाले। तो यहाँ एक बड़ा चम्मच डाल दी हूँ धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दी हूँ, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। आधा छोटा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाल दी हूँ जीरे का पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच डालेंगे इसमें आमचूर पाउडर। इससे बहुत अच्छा चटपटा सा टेस्ट आता है। तो मिला लूँगी और ढककर मसालों को भून लेंगे दो से तीन मिनट तक मीडियम आंच पे। और लो टू मीडियम आंच पे दो से तीन मिनट तक भून ली हूँ मसालों को, बीच में चला ली थी एक से दो बार। अब मैं इसमें झींगा डाल दूँगी। तो झींगे को साफ़ करके अच्छे से धो ली हूँ। झींगे को कैसे साफ़ किया जाता है इसका वीडियो भी मेरे चैनल पर मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। और अब मैं सारा झींगा इसमें डाल दूँगी, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। और अब हम इसे मीडियम आंच पे ही पकाएंगे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक देना है और ढककर मीडियम आंच पे पकाएंगे। बीच बीच में हमें चला लेना है। और इसे पकते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। गैस के फ्लेम को धीमा ही रखी हूँ, तो चला लूँगी और फिर से ढककर इसे थोड़ा देर और पका लूँगी। तो दो से तीन मिनट तक और धीमी आंच पे पका लेना है। और ये देखिए लगभग दस मिनट हो चुके हैं। दस मिनट में हमारा झींगा बहुत अच्छे से पक चुका है। अगर आप ड्राई खाना चाहते हैं तो ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। आप इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालें और ये बिल्कुल तैयार है। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा ग्रेवी रखने वाली हूँ, तो मैं इसमें डाली हूँ हाफ कप पानी। तो आपको कितना ग्रेवी रखना है उसके हिसाब से पानी भी डाल सकते हैं। मैं सिर्फ थोड़ा सा ही ग्रेवी इसमें रखने वाली हूँ। तो आधा कप पानी डाल दी हूँ, ढककर इसे दो मिनट तक और पका लूँगी। और लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए और हमारा झींगा मसाला बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है ये। तो मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूँगी इसमें। मिक्स करने के बाद ढककर पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी और उसके बाद मैं इसे सर्व करूँगी।
और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा झींगा मसाला बनके तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे रोटी के साथ सर्व करें, सबको बहुत पसंद आने वाला है। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।